नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल go with gopal में फिर से एक बार। दोस्तों इस video में आज हम फिर से बात करेंगे शिक्षा मित्रों को लेके, क्योंकि शिक्षा मित्रों की तरफ से लगातार अपडेट आ रही हैं। आदर्श समायोजित शिक्षक शिक्षामित्र वेलफेयर एसोसिएशन ने वर्तमान रक्षा मंत्री श्री राजनाथ जी से जाके मुलाकात की है, उनको ज्ञापन दिया है उनके ही आवास पर, लखनऊ में स्थित उनके आवास पर। आदर्श समायोजित शिक्षक शिक्षामित्र वेलफेयर एसोसिएशन का जो संगठन है, जो प्रतिनिधिमंडल है, वो जाके मिला, जिसमें उन्नाव के जिलाध्यक्ष भी थे और साथ ही साथ लखनऊ के भी जिलाध्यक्ष थे और उनके अन्य साथी भी थे। उन्होंने ज्ञापन देके शिक्षा मित्रों की समस्याओं से उनको फिर से अवगत कराया। वैसे उनका मुख्य जो मांग पत्र था उसमें नियमितीकरण था और उसके साथ अन्य मांगें भी थीं। और उन्होंने पूरी तरह से आश्वासन दिया है और प्रतिनिधिमंडल भी उनकी बातों से आश्वस्त है। तो माननीय राजनाथ सिंह जी को ज्ञापन देने के बाद शिक्षा मित्रों में उम्मीद जगी है कि शायद अब हमारी बात माननीय मुख्यमंत्री तक और माननीय प्रधानमंत्री तक पहुंचेगी और 2024 से पहले कुछ ना कुछ सरकार निर्णय ले। लेकिन ये बात सुनते सुनते आप भी बोर हो गए होंगे और आपको लगता होगा कि शायद ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन प्रयास करना हमारा कार्य है और देखिए सफलता भी एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगी। बात आती है कि शिक्षा मित्रों के लिए इस समय सबसे ज़्यादा जो समस्या सामने आई हुई है वो है आर्थिक तंगी की, क्योंकि जून का महीना चल रहा है और जून में वैसे भी उन्हें आधे महीने का मानदेय नहीं मिलता है। आधे महीने का जो मानदेय मिलता है वो भी दिसंबर में छुट्टियों में काट लिया जाता है। कुल मिला के हम बात करें तो इस महीने का खर्चा चलाने के लिए शिक्षा मित्रों को कोई अतिरिक्त कार्य भी करना पड़ रहा है। आपने अखबार में देखा होगा, अखबार में अभी खबर आई थी कि शिक्षा मित्र जो हैं अन्य कार्य कर रहे हैं, कोई सब्जी बेच रहे हैं, कोई राजमिस्त्री काम कर रहे हैं, तो कोई बाल काटने का काम कर रहे हैं। इसको लेके प्रिंट मीडिया में खबर छपी थी कि शिक्षा मित्र आखिर यूपी का इतना बेबस क्यों है। अन्य राज्यों की बात करें तो आपने करीब एक महीने पहले अपडेट देखी होगी, जिसमें अन्य राज्यों में संविदा कर्मियों को अच्छा खासा मानदेय दिया जाता है, लेकिन यूपी में शिक्षा मित्रों का मानदेय वास्तव में बहुत कम है, जिसमें उनका घर का खर्चा भी नहीं चलता है। बात यहाँ खाली शिक्षा मित्र की नहीं है, अनुदेशक भी इस श्रेणी में आते हैं। अनुदेशकों को तो मात्र नौ हज़ार रुपये मासिक मिलते हैं, शिक्षा मित्रों से कम मिलते हैं। उनको भी घर का खर्चा चलाने के लिए मजदूरी करनी पड़ती है। तो बात आती है कि कब तक एक शिक्षक एक मजदूरी का कार्य भी साथ-साथ करता रहेगा। बात यह है कि हज़ारों छात्रों को पढ़ाने वाला शिक्षक क्या अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का अधिकार नहीं रखता है? क्या वो नहीं चाहता है कि मेरे बच्चे अच्छे विद्यालय में पढ़ें? तो बात इस video में बस इतनी कहनी थी कि शिक्षा मित्रों की स्थिति वास्तव में यूपी में बहुत ही ख़राब है और इस स्थिति को सुधारने के लिए संगठन क्या कार्य कर रहा है। क्या संगठन को अपनी मांगें बदल लेनी चाहिए या संगठन की जो मांगें हैं उसमें मानदेय वृद्धि की मांग को प्राथमिकता देना चाहिए, क्योंकि मानदेय वृद्धि की शायद इस समय शिक्षा मित्रों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। ये वैसे बात है कि मांग पत्र में शामिल हुआ था कि शिक्षा मित्रों को नियमित किया जाए, नई शिक्षा नीति में उन्हें अवसर दिया जाए और तब तक शिक्षा मित्रों का मानदेय वृद्धि कर उनको जीवन यापन करने में सरलता प्रदान की जाए। लेकिन बात है कि आखिर शिक्षा मित्रों की ही मानदेय वृद्धि क्यों नहीं हो रही है, क्योंकि जबकि पिछले विधानसभा चुनाव में अन्य संविदा कर्मियों का मानदेय बढ़ा था लेकिन शिक्षा मित्रों का नहीं बना था। शिक्षा मित्रों के संगठनों की बैठक भी बुलाई गई थी और अधिकारियों के संग मीटिंग भी हुई, लेकिन मानदेय पर कोई सहमति नहीं बनी, जिसकी वजह से मानदेय शिक्षा मित्रों का नहीं बढ़ा। तो क्या फिर से यहाँ शिक्षा मित्र के जो पदाधिकारी हैं उनकी कमी है, या एक मत हो के मानदेय वृद्धि की मांग अगर सरकार से की जाए और सबसे बड़ी प्राथमिकता केवल मानदेय वृद्धि को दी जाए तो शायद मानदेय सरकार जल्दी बढ़ा सकती है। पिछले छः सात साल से शिक्षा मित्रों का मानदेय नहीं बढ़ा है, जबकि महंगाई अपने चरम सीमा पर पहुंच चुकी है। बात आती है कि नई शिक्षा नीति जो लागू करने के लिए अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बैठक ली थी, इसमें सभी राज्यों को ये निर्देश दिए गए हैं कि 2025 तक लगभग 80% राज्यों को नई शिक्षा नीति लागू करनी है। तो क्या अब ये मान लिया जाए कि 2025 तक नई शिक्षा नीति जब यूपी में पूरी तरह से लागू हो जाएगी तो उसमें ही शिक्षा मित्रों का कोई कल्याण छुपा होगा या उसमें ही शिक्षा मित्रों का स्थायी समाधान छुपा होगा? तो क्या अब शिक्षा मित्र 2025 तक इंतजार करेंगे? अभी आगे का समय किसी को नहीं पता है कि कब क्या होगा, लेकिन लोकसभा का चुनाव 2024 में है, तो जाहिर सी बात है कि इस लोकसभा चुनाव में शिक्षा मित्रों को अपनी बात दिल्ली तक पहुंचाने के लिए और भी कड़े प्रयास करने होंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। हम चाहेंगे आपके विचार नीचे कमेंट करके कि आप क्या चाहते हैं कि शिक्षा मित्रों को क्या अपनी मांग बदल लेनी चाहिए या सरकार से अपनी बात कहने के माध्यम बदल लेने चाहिए। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में ऐसी ही कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।